हेलो फ्रेंट्स दो सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स अलफद्धियन पर इंट्रेस्ट कैलकुलेशन से रिलेटिद नेक्स्ट कुश्चिन की हम बात करेंगे लास्ट वीडियो में हमने देखा था एक्जाम्पल के बारे में कि किस तरीके से इंट्रेस्ट कैलकुलेट करते हैं 30 दे मन्त, कलेंडर मन्त, यर या कलेंडर यर के अकोर्डिंग तो यहाँ पर एक कोश्चन है उसको हम देख लेते हैं उसके बाद हमें और भी चीज़ें किलियर हो जाएंगी यहाँ पर XYZ फर्म का HDFC बैंक बैलेंस पहले तो 10 लाग रुपे का यहाँ पर अविलेबल है और फर्म ने परचेस करे हैं 35 पीस HCL के लेप्टोप, I3 लेप्टोप from डिजिटल कम्प्यूटर और यह जो ट्रांजेक्शन हुई है 2 अगस्ट को हुई है एक पीस 31,200 रुपे का है और फर्म ने 30 पीस का पैसा चेक से पेमेंट कर दिया है साथी साथ बाकी का जो amount है वो 31 October के लिए due है यानि कि जो firm ने 35 computer खरीदे थे उनमें से 30 piece का पैसा तो firm ने उसे दिन payment कर दिया है और बाकी का जो pending amount है उस पर यहाँ पर interest charge होगा 31 October तक तो जो digital computer की तरफ से interest charge हुआ है 1.5% monthly और यह जो monthly है 30 day month के according यहाँ पर credit period dates भी दिया गया है 10 दिन का इसका मतलब firm ने जो computer खरीदे है digital computers से वहाँ से firm को 10 दिन का और time मिला है यानि कि 10 दिन का हमें interest charge नहीं होना bill जो बना है 2 अगर्स से बना है यानि कि 10 दिन का हमें और amount मिल चुका है after the transaction date of purchase तो calculate करना है हमें interest amount जो भी हमें pay करना है 31 October को digital computer को नीचे की तरफ answer भी mention है 6,240 रुपे जो की है 13 अगस्ते क्योंकि हमारा 12 दिन का यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं 2 अगस्त को तो हमने purchase करा था साथ ही साथ 10 दिन का हमें यहाँ पर credit period days भी मिला है और यहाँ पर transaction date of purchase के बाद किया गया है तो हमें amount deducted भी yes करना है यानि कि अगले दिन से वो interest चालू होगा तो आएए देख लेते हैं यहाँ पर tally में practical tally में हमने पहले से ही features को activate कर दिया है और item और units हम पहले ही बना चुके हैं हम यहाँ पर सिर्फ party बना देते हैं party हम बनाने के लिए digital computer का नाम डालेंगे जिन से हमने purchase करें है computer यहाँ पर sundry creditor में रखते हुए सबसे पहले तो default credit period जो की 10 दिन का दिया गया है वो हमें यहीं mention कर देना है उसके बाद activate interest calculation को yes रखते हुए transaction को yes रखना है और amount added नहीं करेंगे क्योंकि हमें next day से interest charge होगा after the 10 days of bill generate यहाँ पर 1.5% per month के according 30 day month के according यहाँ पर balance charge होगा क्योंकि हम purchase में credit balance लेंगे applicability हमें always ही रखनी है और calculation हमें due date पर रखना है क्योंकि 10 days के बाद से हम चाहते हैं invoice पर हमारा interest calculation शुरू हो उसके बाद हमें यहाँ से इसको pass करा देना है purchase का एक laser बना देना है purchase account में साथी साथ company का जो HDFC bank account है वो भी हमें यहाँ पर डाल देना है और उसका भी एक amount हमें यहाँ से fill कर देना है 10 lakhs उसके बाद हमें transaction करनी है accounting voucher में हमने transaction की है purchase करी है वो हमें F2 से date बदलते हुए 2nd of August रखना है digital computer से 35 pieces हमने यहाँ पर purchase करे है SCL laptop के और 31,200 रुपे के हिसाब से हमने जो purchases की है वो total amount हो जाती है 10,92,000 रुपीज साथी साथ हमने 30 pieces का पैसा भी pay कर दिया है आप F5 में same day digital computer आप control N से calculator नीचे की तरफ open कर सकते हैं 31,200 multiply 30 pieces जो की है 9,36,000 रुपे यानि की firm ने उसी दिन इस amount को अपने HDFC balance से against जो हमारा bill था 2nd of August का उसका हमारा यहाँ पर bill HDFC bank से बुक्तान कर दिया है तो जो बाकी का amount बचा हुआ है उसका हमें interest charge होगा वो हम check कर लेते हैं display के अंदर statement of accounts interest calculation laser पर जाते हुए digital computer पर F2 press करना है और जो हमें interest देखना है 31 October तक वो आप यहाँ पर check कर पाएंगे 13 August से 31 October तक का हमारा interest charge हो रहा है जो की 80 दिनों का है और 62, 140 रुपे हमारा total interest बैठता है क्योंकि हमने calculation 30 day month के according लिया है तो वो 30, 30 के according यहाँ पर 1.50 interest rate के according यहाँ पर total interest charge हो जाएगा पिछली वीडियो में हमने देखा था कि हमने वहाँ पर calendar month माना था तो उसमें क्या होगा कि 31 days का अलग interest होगा और थोड़ा बहुत उपर नीचे एक दिन का अलग amount होगा इस वज़े से यहाँ पर हमारा जो total amount है वो exact आ रहा है 30 day month के according हमने लिया है hopefully यह question आपको अच्छे से अप clear हो गया होगा आगे आने वाले questions में हम और भी चीजे देखने वाले हैं interest calculation से related thank you for watching bye bye झाले होगा झाले होगा झाले है